हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, हमारे चैनल में आप लोगों का फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम आप लोग को बताएंगे जो लोग नपुंसकता का शिकार हो गए हैं, जिन लोगों का बिल्कुल शुक्राणु नहीं है सीमन में, आज जो लोग बच्चा पैदा करने में असफल हैं, उन लोगों के लिए ये पौधा बहुत ही कारगर साबित होगा। दोस्तों, इस पौधे का नाम सत्यानाशी है और सत्यानाशी का मतलब ये होता है रोगों को नाश करता है दोस्तों, इसलिए इसका नाम सत्यानाशी है। और दोस्तों, ये बहुत ही गजब का औषधि गुण है इसका। दोस्तों, हम बताना चाहेंगे आप लोग को, जो इसके पत्ते होते हैं उस पत्ते पे कांटे लगे होते हैं और ये आपको ग्रामीण क्षेत्रों में आसपास आपको मिल जाएगा। जो पुराना ज़मीन है या खेत है उन जगहों पर अक्सर ये उगता है दोस्तों। मगर दोस्तों, इसका बहुत लोग कम औषधि गुण जानते हैं, जो इसके काट कर फेंक देते हैं। मगर दोस्तों, ये बहुत ही गजब का काम करता है ऐसे रोगों में। ऐसे तो दोस्तों ये बहुत ही अनेक रोगों में काम करता है, मगर ये नपुंसकता में बहुत अच्छा काम करता है। अगर जो नपुंसकता का शिकार हो चुके हैं, अगर वो लोग इसका प्रयोग करेंगे तो उनकी समस्या ठीक हो जाएगी। दोस्तों, हम बताना चाहेंगे आपको, जो इसके फर लगते हैं वो फर के ऊपर ही फूल होते हैं और इसके फूल पीले होते हैं और इसमें जो जो फर होते हैं उस फर में दाने लगते हैं, वो भी सरसों जैसे ही दाने लगते हैं, मगर स्वाद इसका अलग होता है। दोस्तों, आप वीडियो में देख सकते हैं पीले फूल लगे हैं, ये इसकी पहचान है और आप लोग अच्छी तरह देख लीजिए और पहचान लीजिए, क्योंकि आपको पहचानने में दिक्कत नहीं होगा। दोस्तों दोस्तों इसके प्रयोग की बात करूं तो कैसे प्रयोग करना है। सत्यानाशी का जड़ को लेकर आना है आपको और उसको अच्छी तरह धो लेना है और उसके बाद दोस्तों इसको सुखा लेना है अच्छी तरह से। जब इसका जड़ सूख जाए फिर इसको बारीकी बारीकी पाउडर बना लेना है और पाउडर को दोस्तों सुबह शाम पाँच ग्राम की मात्रा में एक गिलास दूध में मिलाकर आपको सेवन करना है। दोस्तों, आप कुछ दिन इसका सेवन करेंगे तो आपका नपुंसकता, शुक्राणु कमी, ये सारी समस्याएं ठीक हो जाएंगी और बच्चा पैदा करने लायक भी आप हो जाएंगे। अगर आपके सीमन में शुक्राणु नहीं बन रहे हैं तो उसको ये क्या करता है कि शुक्राणु को बनाता है और वीर्य की क्वालिटी को भी बनाता है, ताकि यह बच्चा पैदा करने में सहायक हो। जब जब शुक्राणु रहेंगे नहीं तो बच्चा पैदा कैसे होगा। तो इसलिए दोस्तों इसका आप लोग प्रयोग कर सकते हैं। और अगर आप लोगों को समझ में नहीं आया है तो कमेंट के माध्यम से आप पूछ सकते हैं, हम बिल्कुल आप लोगों का हेल्प करेंगे। दोस्तों, अगर आज की वीडियो पसंद आया है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें ताकि और लोगों को भी फ़ायदा हो सके। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। नमस्कार दोस्तों।